अचभव संजीव कुमार आज आप लोगो को पढ़ाउंगा वार्ट-पीत-कप दोस्त यह क्या होते हैं हम लोग फर्स्ट एर में जब एडिमिशन होती हैं हमारी तो ह सर पुछते हैं दोस्त कितने होते वो लोग पढ़ाते फिर अगनी कितनी होती है यह सब लोग फरस्ट यार में अभी पहली पहली बार अर्यवेद में पर्पर इंट्रोडक्षण भी नहीं पढ़े होते हैं तो बहुत दिकत होता है इसलिए में आपको आज बैसिक जो होता है वाज पित कप का जो समझने के लिए है वो मैं आज बत दोस्त एक बोलते हैं, मानसिक दोस्त, यह lecture देखने के बाद, आपका first year बहुत अच्छा से जाएगा, क्योंकि यह basic रहेगा, यह lecture में आपको पूरे पता चलेगे, वाद पित कप, वाद पित कप, वाद पित कप, यह जो सरलोग बोलते रहते हैं, यह क्या होता है, इसमें सारिक दोस्त होते हैं, सारिक मतलब body, यह मानसिक दोस्त, मानसिक दोस्त कितने होते हैं, यह हम आगे के lecture में पढ़ेंगे, तो वाद, पित, कप, यह तीनों को combination में बोलते हैं, त्री दोस्त, तो कभी भी कोई भी teacher पूछे, कि दोस्त कितने होते हैं, अज यह दोस्त क्या है ये भी मैं अब भी बताऊंगा पहले पुछने हैं कि दोस कितने होते हैं तो आप लोगों समझ जाना है कि दोस पुछ रहे हैं मतलब वो त्री दोस का बात कर रहे हैं तो उस समय हम लोगों एंसर देना रहेगा वाट दोस, पीद दोस, कफ दोस दोस कितने होते हैं, तो तीन, वाज़पीत कप दोस, अब दोस पूछे तो आप लोगो क्या समझ जाना है, कि सर्थ तरी दोस पूछ रहे हैं, तो वाजपीत कप बोल दिया दाएगा, अब चलते हैं कि ये दोस क्या होता है, तो दोस मैं बता रहा हूँ, जैसे हमारे संसार को ब्रमा विश्नु महेश चलाते हैं वैसे ही वाधपित कप अपने सरीर में रहती है और अपनी सरीर को यही वाधपित कप चलाते हैं ठीक है तो यह वाधपित कप कप बनते हैं ऐसा सुसुरत और आचारे ने बोले हैं कि जब गर्भ धारन होता है गर्भ कहा धारन होता है गर् गर्व की यह वाततो गभ बनता है तो उसको हम लोग बोलते हैं फ्राकृतिक प्राकृतिक labels थीक है मतलब क्या कि जब गर्व बनती है उस समय कि जो दोस बनते हैं उसको बोलते हम लोग प्राकीरतिक दोसे को यह viver बन गई गर्व के आवास्ता में, जब जाइगोट और इसका इंप्लाटेशन होते हैं, modern से देखे तो, मतलब जब गर्व बनती है, गर्व, गर्व कहां रहती है, गर्वासर में, मतलब uterus में, जब बेबी, जब उसको जब जाइगोट बोलेंगे उस समय, बेबी नहीं बोले प्राकिर्तिक आवस्ता में, प्राकिर्तिक जब गर्व का धारन होता है, तो उस समय जो दोस ज़्यादा होगा, फादर से आता है दोस और मदर के दोस, जो ज़्यादा होंगे, जो प्रवल में होंगे, वो उसकी प्राकिर्तिक बनती है, वात, पीत, कव, अब ये तीनों मे जो दोस ज़्यादा होगा वात दोस भी ज़्यादा हो सकता है उसमय दोस भी हो सकता है कभ दोस भी हो सकता है वात पीत भी हो सकता है वात कभ भी हो सकता है या तीनों हो सकता है तो उस समय जो ज़्यादा दोस प्रबल में रहेंगे उस दोस्की उस समय उसकी body हो जाएगी मान लिजिए कोई वेक्ति है वो वातज और पितज उसकी प्रकिर्तिक है सर बोलते हैंगे वातज प्रकिर्तिक के वेक्तिक कफच प्रकिर्तिक के वेक्ति इसका मतलब हुआ कि जब उसकी गर्ब जब बनी होगी उस समय जो दोस उसके सरीर में जाड़ा होंगे वो दोस का उसकी प्रकिर्थिक हो गए और ये कभी नहीं बदलती माल लीजीए कोई इनसान है ठीक है? इसकी प्रकिर्थिक वादपीत है वो हमेशा के लिए वादपीत थी रहेगी खुश भी कर ले इसके प्रकृति बदलने वाली नहीं है तो जो गर्व बन गया तो बन गया तो जो प्रकृतिक आवास्ते में होते हैं वाध्पित कप होते हैं फिर हम लोग जब खाना खाते आहार विहार करते हैं उसके हिसाब से वाध्पित कप बैलेंस और इंबैलेंस होत हैं यह तो समय प्राकृतिक आना थी लेकिन जब यह समान होती है कोई बढू चीज का ती नवस्ता होती है या तो समान है या उस जो च्शाय मतलब कमी हो गए करती है पूर समान ने है उस समय उसको वाड़ पीत कप, यह हमारी बोडी को चलाती है, वात का काम अपना करेगी, पीत अपना काम करेगी, कफ अपना करेगी, यह जो वात पीत होता है, तिरी दोस होता है, वह यह अपने बोडी को कंट्रोल करता है, अब यह दोस्तों सामानने है तो ठीक है, लेकिन अगर बढ़ गया तो ब ब्रीधी करा देना है अगर इसकी ब्रीधी हो गई है तो च्छाई करा देना है बस समाने आवस्ता में ला देना है तो वात पीत कफ यह जो तिरी दोस होते हैं यह तिरी दोस अपने प्रकिर्तिक जब बनती है तब ही बन जाती है वात पीत कफ की प्रकिर्तिक अब देखते है जो वात वाले प्रकिर्ति के वेक्ती होगा एक होगा पित्ताज एक होगा कफ़ज कहें कि ट्वि दो सज्म्लाइक मतलब बहुत थ लाएगा और पीत भी रहेगा एक पित और कफ है या वाक श्रण क्या है कि यो रहेगा वो वात भी रहेगा पीत भी रहेगा और कफ भी रहेगा मतलब ये तीन ये तीन छे और ये एक कितने हो गया साथ ये तीन के कमिनेशन कितने हो गया साथ तो साथ परकार के प्रकृर्टिक होती है वातज, पितज, कफ़ज वातज-पितज, वातज-कफज, पितज-कफज और वात-पित-कफज ये साथ परकार के प्रकिर्तिक हो गए अब हम लोग दोस कितने होते हैं तो तिरी दोस, तिन दोस होते हैं अब इनकी देखते हैं कि दो प्रकिर्तिक समझ गए कि जब गर्व धारन हुआ, जब गर्व की धारन हुआ, साथ परकार के प्रकृतिक में से एक कोई प्रकृतिक उसकी बनेगी, चाहिए वो वातज बनेगी, या पितज बनेगी, और जो भी हम लोग देखे, ये बनेगी, अब देखते हैं कि दोस जो होते हैं, त्री दोस, ये इसकी अस्तान कहा होती है जो त्री दोस होते है जो हम लोग हमेशा बोलते हैं दोस दोस ये जो दोस होती है उसकी अस्तान कहा होती है तो जो वात दोस होती है उसको हम लोग नाभी से नीचे ओवरॉल बोलते है नाभी से नीचे रहता है वात दोस कहा होता है नाभी से नीचे पित दोस्त की अस्तान कहां होती है एक्चुली इसको नाभी बोलते हैं और इसको नाभी और हिर्दय के बीच में बोलते हैं हिर्दय के उपर आए समझ में वात का स्थान कहा है नाभी से नीचे पित का स्थान हिर्दय और नाभी के बीच और कपकी अस्थान हिर्दय के उपर अब हम लोग बात करते हैं कि ये जो वात पित कप होते हैं वो कप जादा होते हैं अब हम लोग देखेंगे जो वात पीत कप का होए उसकी आवास्ता कहा है तो जो वात जो होता है वो ब्रिद आवास्ता में होता है ब्रिदा आवास्ता ब्रिदा मतलब क्या होता है बूरे में वात होता है पीत का होता है तरुन आवास्ता तरुन मतलब जो नौजवान वेखत सब्सक्राइब क्या तिंसरा के ब्राइब वह पीर्ड के कारण तो लेखे थीJust वात पित कफ दीन में कफ ज़्यादा होता है तो जब सुबो होता है तो दीन की शुरुआत में कफ ज़्यादा होता है दीन की जो मौर्निंग होती है उसमें कफ ज़्यादा होगा आफ्टरून में पित और इबनिंग में वात ज़्यादा होगा कफ पले आएगा पीट मिडियम में आएगा और वात बाद में आएगा सुबभय में कप दोपोर में इबनिंग में वात धोश्जादा रहेगा अब हम लोग देखेंगे कि वात, पीट कफından होता है। यह खाने के अनुसार कभ होता है, तो जो वात होता है, वह हम लोग हमेशा देखेंगे, कफ पले होता है, तो खाने की सुरुआत में कौन रहेगा, कफ, exploring में कौन रहेगा, खाना जब खाते हैं, उसको, starting में, starting में, कफ, जब खाना खाने के माध्यम आउस्टा में रहेंगे तो कौन सी दोस प्रभल रहेगी पित और जब खाना खालेंगे तब कौन सा रहेगा वात अंत में, खाने के अंत में, खाने के अंत में क्या हो जाएगा, वात हो जाएगा, अब हम लोग देखेंगे वात पित कप का भेद कितने होते, वात पित कप, अब इनकी भेद देखेंगे, तो जो वात के भेद पांच होते हैं, पित के भी भेद पांच होते हैं, कफ का भी भे करती है आप आनवाई वह क्या होती है सरिर के निचली भाग में होती है वैसे ही पाचक पीथ रंजक, जो इसकिल डिश हो सब्कषक होते हैं, पर किरदच में इसक्रमारे डिश हो सघ्ल में इसेशन होता है यह वाचित फ्रसक उल्लबक में लेदक, बोधक, तरपक, असलेशक जब बोधक होता है वो जीवा में होती है अपने ज Among ये याद कर लीजिए कफके कितने बेज कर लीजी तो अभी हम लोग देके वाट, पीद, पंच फोते हैं फिर एक और चीज़ सरलो पुछते हैं कि ये धातु कितनी होती है धातु ये धातु बहुत आती है तो वात पित कप क्या होता है अपने बोडी को कॉंट्रोल करती से लिए इसको दोस बोलते है जो जब भी विमारी होती है तो धातु क्या होती है ये धातु को irritate करते हैं प्रोलम देते हैं तो धातु कितने होते हैं यह साथ होते हैं जो धातु कितने होंगे साथ ठीक है कौन-कौन से धातु यह आती है तो सबसे पहला होता है रस धातु फिर कौन सा रक्त फिर कौन सा मांस फिर मेद फिर अस्ति फिर मज्जा लाश जो होती वो सुक्रधातु होती है ठीक है धातु कितने होती है तो रस धातु रक्त धातु मांस धातु मेद धातु अस्ति धातु मज्जा धातु सुक्रधातु रस धातु क्या होता है जब हम लोग खाना खाते हैं तो वह सबसे पहले डाजेस्टि जो सबसे पहले मेटर होते हैं उसको बोलते है रस धातु रस फिर जो मज्जा होता है उसे सुक्र धातू बनता है तो कोई पुछेंगे धातू कितने होते है तो सात रस रक्त मास मेंद अस्ति मज्जा सुक्र फिर इनकी काम क्या होई यह हम लोग नेक्स लेक्चर न पढ़ेंगे फिर पुछेंगे लोग सरलोग की अगनी कितने होती है त जाठा रगनी यह स्पोमक में होती है अमासे में जाठा रगनी उसके बाद जो पांच होती है वो धातु अगनी होती है जो दूसरी होती है वो पांच भौतिक पांच भौतिक होई नहीं क्यों सी होती है पांच होती है एक तो होगी जाठा रगनी पांच होगी है पांच नामी है पंच मतलब पंच भौतिक पंच भौतिक क्या होती है मैं बता दे रहा हूं फिर जो साथ होती है वो होती है धातु अगनी कितनी होती है यह होती है साथ यह तेरा परकार की अगनी हो गई और यह 5 भौतिक क्या होती है हम लोग को एक concept होता है 5 भौतिक मतलब आकास आकास वायू अगनी जल और प्रिछ भी यह पांच परकार के 5 भौतिक होती है जैसे हम लोग 11 में पढ़े थे कि 118 जो एलिमेंट थे उनमें डिवाइड किये थे वो इसे अपने आर्वेद में जो हर एक चीज जो होते है वो 5 चीज से मिलके बने होती है चायो लीबिंग थी इनसो वो नई लीबिंग थी उसो अकास का मतलब होता है खाली अस्तान फिर आता है वायू फिर आता है अगनी फिर आता है जल प्रित्वी प्रित्वी का मतलब होता है कठोर चीज भारी प्रित्वी और यह 5 बहुतिक एक सिदान्त होता है उसका भी हम नेक्स लेक्चर में समझाएंगे तो अब ही हम लोग देखे क्या कि अगनी 13 होती है महाभूत कितने होते है तो 5 महाभूत पांच होते है कौन कौन से अकास महाभूत वायू महाभूत अगनी महाभूत जल महाभूत प्रित्वी महाभूत महाभूत कितने होते है पांच अगनी कितने होती है तेरो धातु कितने होते है साथ रस रक्तमास में सद्धी मस्ता सुक्र और धातु कितने होती है स वागपीट दोस्त कितने होते हैं तरी दोस्त और आप लोग की लेक्चर में कोई भी डाउट हो या कोई भी सब्जेक्ट में कोई भी डाउट हो आप हमें कमेंट सकते हैं मैं उसका लिए एक नाय वीडियो बना दूंगा